विश्वास ये केवल शब्द नहीं ये वो नीव है जिस पर मनुष्य का जीवन टिका हुआ है किन्तु आज या तो हम किसी पर अविश्वास करते हैं या फिर किसी पर अंधविश्वास दोनों ही परस्थित्या घातक होती हैं चुकि जहां अविश्वास हमारे मन में भय और आज सुरक्षा को जन देता है वहीं अंधविश्वास आकरोश को तो प्रश्ण ये उठता है कि विश्वास की परिभाशा क्या है विश्वास की परिभाशा जाननी है तो अपने मन से पूछिए पहले स्वयम पर विश्वास कीजी कि आप इस संसार के सबसे महत्वपून व्यक्ती है और ये विश्वास आपको अपनी शक्ती का ज्यान करवाएगा और शक्ती अपने उत्तर दाइद्व का और फिर अपने आप लक्ष मिल जाएगा मार्क मिल जाएगा ये माया महल है वासदेव अद्बद भद्र विश्व कर्मा बहुत ही सुन्दर भवन है मैंने सोचा देवी पांचाली के मनोरंजन के लिए कुछ विशेश प्रयास कर लूँ यहां जो जैसा दिखाई दे रहा है वो वैसा कदाप नहीं है कि अद्बद भुप्त चरों से सूचना प्राप्त हुई है कि पांडव राज्यस्विय यज्य करने वाले हैं और आप भी वहाँ जाएंगे यद्यपी क्रिशन के मित्र मेरे स्वाभावे शत्र हैं हां परन्तु पिता के आदेश के कारण जाना होगा तो कुछ ऐसा कीजिये न कि आपके स्वाभाविक शत्रूओं का प्रेवजंग विफल हो जाए निती कहते है कि यज्य में निमंत्रित अतिथी का अतिथे द्वारा अप्मान हो जाए तो यज्य बंग हो जाता है तो अतियन सरल कार रहे हैं गांधारनरेश आपने तो वो कार्रे बता दिया इसमें मुझे तो सर्वती का अओने की अवोतिया अत्व बंग अत्व बंग अत्व पूओ अत्व अजबतना सखा, जहाँ जल दिखता है, वहाँ भूमी है, और जहाँ भूमी दिखती है, वहाँ जल. सखा, आप मेरे हांस पर फोदेत तो नहीं है, ना? सखा हूँ, क्रोधित कैसे हो सकता हूँ? परन्तु कदाचित, कोई और क्रोधित ना हो जाए. परनीपात माधा, यह मंतरन भेजे जाने के लिए परस्तुर थे. तो पहला निमंतरन हस्तिन आप पर जाएगा. क्या हुआ पार्थ? कुछ व्यत्यत दिखाई देते हो. हाँ माधा, शंका है कि कैद्रियोधन यहां आना सिर्कार करेगा. उसे तो हमारी उन्नती तनिक भी निसुहाती. और यदि वो यहां नहीं आया तो माधा कुंती यहां अकेली कैसे आएगे? प्रियास करना हमारा कर्म है पार्थ, और यह कर्म बिना परिणाम सोचे करना होगा, कदाचे फ़ल हमारे हित में हूँ. मैं हस्तिनापुर निमंत्रण स्वयम लेकर जाऊंगा. चुकि केवल माता कुंती को नहीं. तुम्हारे कुछ और संबंधियों को भी यहां लेकर आना है. एक! देखनी रहे तुम्हारे समख्ष, छेदी नरेश. जिशुपाल घड़े है. तो छेदी नरेश तुम भी जान लो, कि तुम अंगराजकांड के सामने खड़े हो. तुम हो अंगराजकांड. दान में बंजर भूनी क्या मिल गई? पूल गए कि सूत का काम, रत की बागदोर संभालना है. रत जेकी नहीं? रगता है घर पर भचन देकर आये हो, कि जीवेत नहीं लोटोगे. यहाँ प्राइब कि अच्छुपाल, यह मेरे अठेटी. अच्छोपाल, यह मेरे आतेदी. अच्छुपाल, यह चुपाल, यह मेरे अटेदी. और मेरे मित्र भी और इस नादे से आप दोनों भी मित्र ही हुए मेरा केवल एक ही मित्र है और वो हो तुम्हारे अत्रिक किसी को मित्र बनाना होकर तो इस पारचे इन में साफधानी पर दोगा अपने अथिती को अथिती की मर्यादा में रहने की चेतावनी अवश्य दे दे ना मित्र कि अपने अपने की की अपने की ना हो कि अवच्यों प्रफ़ को आर थे आया है और मित्र है आया आपको बारचे ऊपने की की अवच्यों झाल झाल आओ अंगराज तुम्हारे ही प्रतिक्षाथी जमा कीजिये वासुदेव मुझे ग्यात नहीं था कि आप भी यहाँ है कोई समस्या नहीं मित्र बहुत कुछ है जो अब तक सबको ग्यात नहीं परन्तु अब सबको ग्यात होगा मैं वासुदेव कृष्ट इस सभा में उपस्थित समस्त जनों को अपनी और राजा युधिष्टिर की ओर से प्रणाम करता हूँ और उनकी ओर से आप सब को निमंत्रन देता हूँ कैसा निमंत्रन वासुदेव अपनों को निमंत्रन आनंदो उत्सफ के लिए ही दिया जाता है महराज आपने हस्तिनापुर का एक भाग खांडव प्रस्थ पांडवों को दिया और उन्होंने अपनी परिश्रम और योग्यता से उसे महान इंदप्रस्थ में परिवर्थित कर दिया और अब इंदप्रस्थ एक प्रसन और स्वतंत्र देश है और युधिश्टिर भी उस पर न्याय और धर्म पूर्वग शासन चला रहे है मैं हस्तिनापूर को बधाई देना चाहता हूँ कि धर्म राज राज सुया यग्य संपन्द करके चक्रवर्थी होने जा रहे है और उन्होंने साधर आप सब को इस यग्य के आयोजर में निमंत्रत किया है आपके प्रति उनके आदर का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने किसी दूद के स्थान पर स्वैम मुझसे आग रह किया कि मैं आप सब को ये निमंत्रन दूँ वासुदेव यह जानकर प्रसन्नता हुई कि पांडव पुत्रों में पंजर भूमी को इंद्र प्रस्थ बना दिया महराज इस समारों में हमारा संबलित होना आवश्यक है कुरुवन्ष की संतान चक्रवती सम्राठ बने यह हमारे लिए गर्व की बात है यह कुरुपरिवार के लिए वश्यकर्व की बात है ताच्री परन्तु हस्तना पुर्यदी इस यग्य में समलित हुआ तो क्या यह रजनितिक रूप से उनकी आधिनता मानने के समान नहीं होगा मुझे आश्चर है महराज आपके मन में ये विचार आया कैसे? पांडव भी आपके अपने पुत्रों के समान है फिर हस्तनापुर और इंद प्रस्त एक दूसरे से भिन कैसे हुए? पांडव सदा आपका परिवार रहेंगे और आप सदा उनके जेश्ट पिताश्री जिनकी मातान परिवार के मान के लिए इंद प्रस्त में नहीं अपितू हस्तनापुर में रहना श्यास कर समझा वो पांडव आपको अपने अधीन बनाने का विचार अपने मन में कैसे ला सकते हैं? फिर भी निर्णय आपका है आप चाहें तो पांडवो को अपना मान कर उन्हें आशिरवाद दे सकते हैं या फिर वहाँ अनुपस्थित होकर ये दर्शा सकते हैं कि हस्तिनापुर पांडवो के वैभव से इर्शा रखने लगा है तुम्हारा क्या मत है विदुर? मेरा मत है कि यग्य में जाना उचित होगा पांडव हमारे शत्रू नहीं है और यदी हस्तिनापुर इस यग्य में सम्मिलित नहीं होता है तो चारो तरफ ये संदेश जाएगा कि हस्तिनापुर से पांडवो की उन्नती देखी नहीं गई और यदि किसी कारणवश, राजा किसी आयोजन में सम्मिलित होना, अपने पद की गरीमा के अनुकूल नहीं समझते, तो युवराज को भीज सकते हैं यदि ताच्री और विदुर का यही सुझावे, तो हस्तिनापुर उस समारों में अवश्य सम्मिलित होगा क्या हुआ, अंगराज? प्रतीत होता है कि आपको इसमें कोई आपत्ती है निमंत्रन आपके लिए भी है नहीं वासुते, मैं उस जग्या में भाग लेना उचित नहीं समझता कारण? एक नहीं तीन कारण है पहला, मैं युदिष्टिर को सम्मराटपत के योग्य ही नहीं समझता दूसरा, मेरी दृष्टी में युदिष्टिर जुवराज दुरियोधन से उत्तम शासक नहीं है दुरियोधन नियमों में बन कर प्रजा पर्शासन नहीं करते हैं अभी तू प्रजा के लिए नियम बनाते हैं और मुझे पूर विश्वास है कि मेरे मित्र के राज्यम है पिर से किसी शोन के मुख में विगला हुआ सुनन के वल इसलिए नहीं भरा जाएगा कि उसने एक सूथ होकर वेद पाट करने का सहस किया और तीसरा और सबसे बड़ा कारण मैं धर्मराज के परिवार का सदस्य भी नहीं और जिसे मैं समराठपत के योगे नहीं समझता है मैं उसे उस पत की बदाई देने नहीं जा सकता कि मैं आपके इसने मंतरन को अस्विकार कर रहा हूँ इस पत की बदाई नहीं उसे पत का इसने मंतरन को अस्विकार कर रहा हूँ अपके बदाइ उसे पत की बदाद का अस्विकार का ये नहीं लिए रहा हूँ झाल झाल